Welcome to my lifestyle home remedies channel दोस्तों आज हम आपको अपने इस वीडियो में शरीर में दर्द का घरेलू इलाज के बारे में बताएंगे और शरीर में दर्द क्यूं होता है ये भी बताएंगे तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें तो आईए जानते हैं अक्सर लोगों को शरीर में दर्द रहता है इसमें सिर दर्द, मानस्पेशियों में दर्द, हड्डियों में दर्द, जोडूं का दर्द, कमर दर्द, पेट दर्द आदी शामिल हो सकते हैं अधिक वर्क वाउट करने, लगातार बैठकर ओफिस का काम करने या फिर अधिक चलने फिरने से शरीर के कई हिस्सों में दर्द, एंठन और थकान में हिसूस होने लगती है शारीरिक दर्द कई बार इतनी बढ़ जाती है कि सामान्य कार्य करना भी मुश्किल हो जाता है कई बार लगाता रहने वाला शारीरिक दर्द या बॉडी पे नुकसान भी पहुंचा सकता है ऐसे में इसके मुख्य कारणों को जानकर प्रॉपर इलाज कराना बेहत जरूरी हो जाता है इसके अलावा आप कुछ घरेलू उपायों को आजमा कर भी असमय होने वाले शरीर के दर्द को दूर कर सकते हैं शरीर में दर्द होने के कारण हाइपो थाइरोइडिसम, कॉमन कोल्ड और फ्लू, अर्थ्राइटिस, फाइब्रोमायल गिया, मानस्पेशियों में कमजोरी, क्रोनिक फैटिक सिंड्रोम, स्ट्रेस, एंग्जाइटी और डिप्रेशन, अनिद्रा की समस्या शारीरिक रूप से एक्टिव ना रहना, विटामिन डी की कमी, डिहाड्रेशन, ये सभी शारीरिक दर्द के कारण है शारीरिक दर्द दूर करने के घरेलू उपायों के बारे में जानते है यदि आपको उपर बताए गए किसी भी लक्षनों, कारणों से शरीर में दर्द रहता है, तो डॉक्टर से संपर्क जरूर करें निउट्रिशनिस्ट नमामी अगरवाल ने शारीरिक दर्द दूर करने के कुछ आसान से घरेलू उपाय बताए है उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर की है, जिसमें वे बॉडी पेन दूर करने के लिए तीन मुख्य ईजी टिप्स बता रही है शारीरिक दर्द दूर करने के लिए लें हेल्दी डाइट नमामी अगरवाल बताती हैं कि आपको शरीर में दर्द कई कारणों से हो सकता है जैसे जोडों में दर्द, मानस्पेशियों में दर्द आ दी इसके लिए जरूरी है हेल्दी बेलेस डाइट लेना इसमें हर तरह के मिनरल्स, विटामिन्स शामिल होने चाहिए शरीर में न्यूट्रिशन की कमी ना होने दे खासकर विटामिन्स की, विटामिन A, B, C, विटामिन D से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन करें खूब पानी पीएं यदि आप कम पानी पीते हैं, तो भी शरीर में दर्द हो सकता है पानी की कमी के कारण डिहाइड्रेशन होता है, जो बॉडी पेन को बढ़ाता है पानी पीने से शरीर से टॉक्सिक पदार्थ बाहर होते हैं गर्मी के मौसम में कम पानी पीने से डिहाइड्रेशन की समस्या हो सकती है ऐसे में प्रते दिन आप 2-3 लीटर पानी जरूर पिएं नेचुरल मसालों से दूर करें शारीरिक दर्द कई तरह के नेचुरल मसाले होते हैं जो शरीर में हुने वाले दर्द को दूर करने में मदद करते हैं यदि आपको मांस्पेशियों, जोडों में दर्द रहता है, सिरदर्द, पेट दर्द होता है, तो आप अदरक, लहसुन, हल्दी, दालचीनी आदी प्राकृतिक मसालों को डाइट का हिस्सा बनाएं. इन मसालों में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रापर्टी जो और गुन पाए जाते हैं, जो हर तरह के शारीरिक दर्द को कम करते हैं.